जिस तरह हम व्हाट्सएप के माध्यम से किसी को फ़ोटो शेयर करते हैं, किसी को मैसेज सेंड करते हैं, किसी को पीडीएफ फाइल शेयर करते हैं, तो इसी तरह हमें मेल का भी उपयोग आ, करना होता है। और कभी-कभी हमारी कोई भी कंपनी हो या तो प्राइवेट हम जॉब करते हैं तो किसी को Mail Send करना पड़ता है, इसमें फ़ोटो सेंड करना पड़ता है, पीडीएफ या तो रिज्यूम सेंड करना पड़ता है। लेकिन काफ़ी लोगों को ऐसा होता है कि मेल कैसे सेंड करें दूसरे लोगों को, तो वो इसके बारे में पता नहीं है। तो हम आज आपको मेल कैसे सेंड करें इसके बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी बताऊंगा और अपने मोबाइल से ही दो तीन मिनट के अंदर ही आप किसी को भी Mail Send कर पाओगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Mail Send करने के लिए सबसे पहले आपके मोबाइल में जो मेल जीमेल की एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से जीमेल की एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ कुछ इस तरह इंटरफेस होगा। यहाँ आप देख सकते हो का नीचे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है कंपोज का, तो उस पर हमें क्लिक करना है। अब यहाँ कंपोज पे क्लिक करोगे तो यहाँ आपकी email आईडी यहाँ दिखाई दे रही होगी और यहाँ टू में आपको जिसको सेंड करना है मेल, वही email आईडी आपको यहाँ टाइप करनी है। तो यहाँ अगर एक से ज़्यादा अगर आपके मोबाइल में लॉगिन email आईडी है और अलग-अलग email आईडी से Mail Send करना चाहते हो तो यहाँ आप क्लिक करिए और यहाँ किसी को किसी भी एक email आईडी से सिलेक्ट करिए और यहाँ इससे सामने वालों को Mail Send कर सकते हो। तो यहाँ आपको जिसको भी आपको Mail Send करना है तो वो मेल email आईडी आपको यहाँ टाइप करनी है। तो मैं यहाँ email आईडी टाइप कर लेता हूँ। अगर एक से ज़्यादा अगर आपको सेंड करना है तो यहाँ एक से ज़्यादा भी आप मेल जो है मेल जो है वो कर सकते हो। यहाँ इस तरह यहाँ सर्च कर ले तो यहाँ एक से ज़्यादा जो है वो यहाँ मेल कर सकते हो एक से ज़्यादा email आईडी में। तो मुझे यहाँ नहीं करना है तो इसीलिए मैं यहाँ से रिमूव कर दूँगा। यहाँ मेल आईडी से सिलेक्ट कर ली है और उसके बाद यहाँ आपको सब्जेक्ट सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना है, तो अगर किस रिगार्डिंग आप मेल किया है आपने तो वो आपको लिखना है। तो मैंने सपोज किया अगर आप जॉब के लिए मेल करते हो तो यहाँ फॉर अ जॉब कर सकते हो या तो जॉब रिक्वायरमेंट करके जो है वो भी आप लिख सकते हो। यहाँ इस तरह आप लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ ये हेडिंग हो गया है, मतलब किस टाइप का मेल है वो सामने वालों को तुरंत ही पता चल जाएगा। उसके बाद यहाँ कंपोज email में जो है आ, लिख सकते हो। अगर डिटेल में कुछ मेल जो है आप व्हाट्सएप में जब मैसेज करते हैं तो इसी तरह आप कुछ भी यहाँ आप लिख सकते हो। सपोज कि मैं यहाँ कुछ भी यहाँ लिख देता हूँ तो इस तरह मैंने लिख दिया है। आप आपको भी जो भी आ, मेल जो है वो लिखना है तो वो लिख सकते हो या तो कॉपी पेस्ट भी आप कर सकते हो। लेकिन आप अगर किसी कंपनी में या तो किसी को आप पीडीएफ सेंड करना चाहते हो तो पीडीएफ कैसे सेंड करें, पीडीएफ, जेपीजी, वीडियो कुछ भी आप व्हाट्सएप की तरह इस मेल में भी आप सेंड कर सकते हो। तो यहाँ ऊपर आप पिन का आइकॉन जो दिखाई दे रहा है उस पर हमें क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ अटैच फाइल जो है तो उस पर क्लिक करना है। अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो ड्राइव में है तो यहाँ से आप जितनी भी email आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन है वो सभी ड्राइव यहाँ आ जाएगी। फाइल मैनेजर गैलरी करके जो है तो वही कुछ भी आप ओपन कर सकते हो। यहाँ से भी आप कुछ भी ओपन कर सकते हो। और यहाँ अगर आपको फ़ोटो या तो पीडीएफ सेंड करना है और यहाँ से रखी है, यहाँ भी आप क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड कुछ भी आप कहीं से भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से कुछ एक फ़ोटो जो है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ फ़ोटो जो है वो यहाँ सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ डायरेक्ट जो है यहाँ सेंड का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है, तो आपका जो मेल जो है वो सेंड हो जाएगा। यहाँ सेंडिंग होने में थोड़ी वेट कर देर लगेगी यहाँ, क्योंकि व्हाट्सएप की तरह यह नहीं होता कि यह तुरंत सेंड करने के बाद तुरंत ही चला जाता है। तो यहाँ थोड़ी वेट करनी पड़ेगी, एक दो मिनट आपको वेट करनी पड़ेगी। अब आपको ये पता, अ, कैसे करोगे कि भाई सेंड हुआ है कि नहीं हुआ है, ड्राफ्ट में है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ थ्री लाइनिंग जो दिखाई दे रही है उस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सेंड का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा होगा तो उस पर क्लिक करिए। यहाँ आपका मैसेज अगर आ गया है तो आपका मैसेज जो है, मेल जो है वो सेंड हो गया है, वो यहाँ आप देख सकते हो, मैंने यहाँ लिखा था। तो सेम इस तरह आपको सामने वालों को यहाँ शो होगा, जॉब रिक्वायरमेंट मैंने लिख दिया था और उसके बाद यहाँ मैंने जो फ़ोटो भी सिलेक्ट किया था तो वो भी यहाँ आ गया है। अगर आपका Mail Send नहीं हुआ है तो यहाँ ड्राफ्ट में आपका मेल होगा तो वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। मेल ड्राफ्ट में हो तो आपको समझ लेना है कि आपका Mail Send नहीं हुआ है। तो इस तरह आप मेल किसी को सेंड कर सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, शेयर करना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।